चलो अब बात करें किसकी, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट IFM। आप में से अधिकतर लोग इसको छोड़कर जाओगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। ठीक है सर, कोई बात नहीं। दो क्वेश्चन है, दोनों ही क्वेश्चन बड़े हैं। और सर इतने बड़े क्वेश्चन, इतने बड़े क्वेश्चन आएंगे कि नहीं आएंगे ये मुझे नहीं मालूम, वो आप देख लोगे। पर दिख रहा है क्वेश्चन का, एक क्वेश्चन करवाऊंगा जो एमटीपी में डला हुआ था अक्टूबर 2023, ठीक है। और एक क्वेश्चन और रहेगा इसके अलावा जो डला हुआ था वापस एमटीपी में, ईयर नहीं दिया हुआ है। एक सेकंड में ईयर देखकर बता दूं क्या, कैसा। हाँ, ये भी क्वेश्चन एमटीपी का ही है। और ये शायद कौन सा क्वेश्चन नंबर टू जो दिखाई दे रहा है ना, ये भी एमटीपी का, और ये चौबीस में चौबीस के के अटेम्प्ट के लिए रहा होगा हंड्रेड परसेंट। मुझे अभी एग्जैक्टली मेरे पास टाइम नहीं है देखने का, वो आप मैनेज कर लेना। पर यह है एमटीपी का, एमटीपी या आरटीपी में मिलेगा मई चौबीस, ठीक है सर। मतलब करना है, आईसीआई का क्वेश्चन है, करना है तो करना, नहीं करना है तो नहीं करना, आपकी ड्यूटी। ओके सर, पहला क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा, दूसरा क्वेश्चन उतना बड़ा नहीं है। तो पहला क्वेश्चन रीड करें क्या? यस, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट मतलब कैपिटल बजटिंग मिलाकर पढ़े जी। लिखा V K limited is an Indian company which is planning to set up a manufacturing plant. Plant लगाना है, कौन सी कंपनी है? Indian company, okay. और सर प्लांट कहाँ लगाना है? प्लांट लगाना है हमें फारलैंड। वाह, मैंने ऐसे बना दिया, आप इंडिया का रहने वाले हो आप, और आपको प्लांट जो लगाना है वो लगाना फारलैंड में, ओके। और अभी जो है इंडियन कंपनी एक्सपोर्ट का काम करती थी, इंडियन कंपनी अभी एक्सपोर्ट कर रहे थे, कहाँ एक्सपोर्ट? फारलैंड में ही एक्सपोर्ट कर रहे होगे। अब हमारा मन कर रहा है कि चलो ना यार वहां प्लांट लगाते हैं। करेंसी वहां की है एफ आर, फैरो करके लिखा एफ आर, ठीक है। एंड इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमें लगेगा, हम कहाँ लगाने वाले हैं? फारलैंड में। तो हमें जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट लगेगा वो लगेगा एफ आर एटी मिलियंस। मैंने लिख दिया इनिशियल कॉस्ट लगेगा एफ आर एटी मिलियंस। बड़े क्वेश्चन को करने का एकमात्र तरीका ये है कि आप क्वेश्चन को जब जब भी पढ़ो साथ साथ में लिखोगे, और इस बेकार का क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछोगे सर ये इतने बड़े क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते हैं। एमटीपी में डला हुआ तो मेरी जिम्मेदारी।
इसके अलावा बोले इनिशियल इन्वेस्टमेंट वर्किंग कैपिटल में भी लगेगा एफ आर सिक्स मिलियन, ठीक है, ओके। और बोले अब, अब सुनना यहां से एक नया पॉइंट, वर्किंग कैपिटल में जो पैसा लगने वाला है एफ आर सिक्स मिलियंस, इसके लिए हम फाइनेंस करवाएंगे। वर्किंग कैपिटल में हमारे जेब का पैसा नहीं जा रहा है, बोल रहा है कि हम बैंक से लोन लेंगे और बैंक से लोन जो लिया जाएगा वो कितने परसेंट के, टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से। सर हम इंडियन कंपनी तो इंडिया से उधार लेंगे कि नहीं, हम वो वहीं से उधार ले रहे हैं, कहाँ से, फारलैंड से। तो जितना वहीं से उधार लेंगे एफ आर सिक्स मिलियन और वहीं की वहीं वापस कर देंगे। वापस कब करेंगे ऐसा कुछ बोला है क्या? नहीं। हाँ एक बात और बोला है कि भाई इन्फ्लेशन का इफेक्ट आपके वर्किंग कैपिटल पे भी पड़ेगा, ठीक है। सर क्या चीज़ है नहीं मालूम, पढ़ेंगे तो पता लगेगा। At the end of fifth year, जब पाँच साल पूरे हो जाएंगे, मतलब पाँच साल का प्रोजेक्ट है, तो बोले गवर्नमेंट जो है वहां की वो हमसे जो है इस प्रोजेक्ट को, जो सब्सिडरी है वहां हम सब्सिडरी ओपन कर रहे हैं ना, तो बोले उस सब्सिडरी को वहीं की गवर्नमेंट खरीद लेगी, और मतलब सेल्वेज है, और सेल्वेज है एफ आर टू मिलियंस, सेल्वेज की बात किया उन्होंने एफ आर टू मिलियंस। अभी सिर्फ क्वेश्चन रीड कर हमको नहीं मालूम कि आगे क्या होने वाला। The part of the proceeds would be used to pay off the loan, और जो वर्किंग कैपिटल के लिए लोन लिया था उसको हम पेमेंट, मतलब ये हमारे हाथ में नहीं आएगा, टू मिलियन आएगा भी तो हम वर्किंग कैपिटल का जो भी लोन लिया था वहां से, वहां की बैंक से वर्किंग कैपिटल के लिए जो लोन लिया था हम वो उसको वापस कर देंगे, ठीक है। It is expected that subsidiary shall produce, ये काम की चीज है, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन आने वाला है हर साल का F R thirty million per year at current price level over the five years period. Total period कितने साल का है? पांच साल का, और हर साल हमें मिलेगा एफ आर थर्टी मिलियंस। इसमें इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं पड़ा तो इन्फ्लेशन आठ आठ परसेंट से हमको बढ़ाना पड़ेगा। वो कहना ये चाहता है कि सर यहाँ का इन्फ्लेशन का रेट है आठ परसेंट और हर साल हमको कैश फ्लो आएगा, कैश फ्लो मतलब ईबीआईटी, इंटरेस्ट नहीं होगा और टैक्स तो होगा नहीं, थर्टी मिलियन हम ऑपरेशन, कैश फ्रॉम ऑपरेशन है, ओके। डेप्रिसिएशन आपको लगाना है ट्वेंटी परसेंट पर ईयर, और कौन सी मेथड से, स्ट्रेट लाइन मेथड, ठीक है। आगे बोला है as a result of setting up the subsidiary V K limited को ऐसा लग रहा है कि अगर हम वहां सब्सिडरी कंपनी ओपन करेंगे इसकी वजह से जो हम एक्सपोर्ट कर रहे थे वो नहीं कर पाएंगे और उसकी वजह से हमारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आठ लाख रुपए हर साल का नुकसान होगा। This is opportunity cost है आठ लाख रुपए कॉस्ट है, बाद में माइनस करेंगे, आफ्टर टैक्स है क्या यार per year in current term, after tax है, आफ्टर टैक्स।
हाँ, इसमें भी इन्फ्लेशन मतलब यार हर साल तीन तीन परसेंट से वो भी महँगा होता, ठीक। जो प्रॉफिट इन फारलैंड, वहाँ जो है फारलैंड, वहाँ जो हम प्रॉफिट कमाते हैं वहाँ हमें इंटरेस्ट का डिडक्शन करने के बाद, मतलब इंटरेस्ट भी माइनस करना है, उसके बाद हमको ट्वेंटी परसेंट टैक्स लग जाता है। सर ये कहाँ लगता है? फारलैंड में ट्वेंटी परसेंट। फिर उसके बाद all after tax cash profit, जितना भी कैश प्रॉफिट है उसको हम इंडिया लेकर आते हैं और इंडियन गवर्नमेंट में हमको थर्टी परसेंट टैक्स चार्ज करते इस प्रॉफिट पर। मतलब यार ये तो पचास हो गया, बीस परसेंट वहाँ दे के आएँगे, तीस परसेंट इंडिया में भी देना पड़ेगा। बोले सुनो, इंडिया में जब आप तीस परसेंट दोगे, क्योंकि दोनों देशों में ट्रीटी है, संबंध अच्छे है, इस वजह से आपको सेट ऑफ मिल जाएगा, बीस परसेंट का सेट ऑफ मिल जाएगा। नया क्वेश्चन है, नया टाइप का। टैक्सेशन जो पैट किया जाएगा वो उसी साल पैट किया जाएगा जिस साल की लायबिलिटी है। और आपको डिस्काउंटिंग किससे करना है सर? बारह प्रतिशत से। अब भी एक्सचेंज रेट देखोगे ध्यान से तो ये दिया है एफ आर पर रुपीज है यार, ध्यान देना पर रुपीज है। और जो ये जो रेट है ये हर साल कितने परसेंट से बढ़ेगा? पाँच पाँच परसेंट से हर साल बढ़ते जाएगा। ओके, मतलब यार हमको कैलकुलेट करने के काम आएगा कैश फ्लो, है ना। आपको ये ये बेकार की चीज़ है, आपको जो भी काम करना है वो थाउजेंड्स में करना, थाउजेंड्स में कन्वर्ट कर लेना, राउंड ऑफ करना और बारह परसेंट का फैक्टर देना। इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो शुरुआत कैसी की है, सबसे पहले देखो कि यार प्रोजेक्ट में पैसा कितना आ रहा है सर, थर्टी मिलियन एफ आर। हम करेंगे क्या, जैसे करते आ रहे हैं, हम पहले वहाँ की फारलैंड का सी एफ ए टी निकाल लेंगे और सी एफ ए टी को कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, इंडियन रुपीस में, और एन पी वी निकाल लेंगे, कुछ है नहीं है वैसे। ओके सर, तो सी एफ ए टी तो नहीं, ई बी I T दे रखा एफ आर थर्टी मिलियन और इस पे इन्फ्लेशन का इफेक्ट, और यहाँ का इन्फ्लेशन का रेट कितना प्रतिशत है, आठ परसेंट। एक काम करते हैं, सबसे पहले तो मैं बताऊं आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले एक्सचेंज रेट निकालना चाहिए और एक्सचेंज रेट हर साल पाँच पाँच परसेंट बढ़ा के करना पड़ेगा। मेरे ख्याल से एक्सचेंज रेट निकाल लिया होगा इन्होंने। अच्छा, इन्होंने ये एक्सचेंज रेट पाँच पाँच परसेंट बढ़ाकर निकाल लोगे, ये एक्सचेंज रेट ये वर्किंग नोट में आ जाएगा आपका एक्सचेंज रेट पाँच साल का, ठीक है, ये सिंपल है। हाँ, अब मैं क्या बात कर रहा था आपसे, मैं ये बात कर रहा था थर्टी मिलियन हमें जीरो को मैनेज करना पड़ेगा। सर थर्टी मिलियंस ऐसे आता है।
इसमें बोल रहा है रुपीज़ इन थाउजेंड में काम होगा, तो ये तीन जीरो को उड़ा दीजिए, मतलब आप कितना में ले लोगे थर्टी थाउजेंड, और इसको कितने परसेंट से बढ़ाना है, आठ आठ परसेंट से बढ़ाना है। काम करें, थर्टी थाउजेंड प्लस आठ परसेंट पहले साल का thirty two four hundred, E B I T की मैं बात कर रहा हूँ। हाँ सर सही निकल गया, वहाँ मजा आ गया sir. Thirty two four hundred plus आठ percent three four nine eight, sir ठीक है सर, ये हो जाएगा पाँच साल तक। अब इसमें से इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा। वर्किंग कैपिटल के लिए लोन लिया था आपने, कितना लोन था भाई, कितना लोन था सर, हमने लिया था छः मिलियन, छः मिलियन मतलब सर छः मिलियन जीरो सिक्स थाउजेंड, ठीक है। उस पर हमको दस परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा, मतलब सिक्स हंड्रेड हर साल इंटरेस्ट जाएगा, हर साल सिक्स हंड्रेड इंटरेस्ट जाएगा। हाँ सर ये इंटरेस्ट भी गया सिक्स हंड्रेड। इसके अलावा डेप्रिसिएशन माइनस कर देते हैं, और डेप्रिसिएशन एस एल एम मेथड बोला है कितने साल में, पाँच साल में। तो देखो डेप्रिसिएशन के लिए क्या है, आठ मिलियन और सैलवेज है टू मिलियंस। डेप्रिसिएशन के लिए कुछ बोला है क्या, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन एक बार चेक कर लूँ। डेप्रिसिएशन बोल दिया है, बोले ट्वेंटी परसेंट पर एनम, अगर रेट दिया है तो सैलवेज माइनस नहीं करते, ये बचपन में सीखा होगा। उस हिसाब से आठ का twenty percent one point six zero हो रहा, इसने माइनस किया होगा यार, नहीं one point six zero millions, आठ मिलियन, आठ मिलियन है कि आठ मिलियन सर, अस्सी मिलियन है, मतलब कितना जीरो यार सर, अस्सी, ये जीरो जीरो में ना मैं बहुत परेशान होता हूँ, ये तीन जीरो मतलब सर अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार का बीस प्रतिशत सोलह हज़ार डेप्रिसिएशन आ गया। सर सैलवेज माइनस बिल्कुल नहीं होगा, अगर रेट दिया है तो सैलवेज माइनस नहीं होता है, ठीक है। तो सर ये आ गया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, फिर टैक्स लगेगा, और यहाँ का रेट कितना है सर, ट्वेंटी परसेंट रेट है, मैंने पढ़ा था ट्वेंटी परसेंट, तो पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार आठ सौ का एटी परसेंट बारह हज़ार छः सौ चालीस, वापस डेप्रिसिएशन एड बैक कर लोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। ये क्या आ गया, ये आ गया sir C F A T in F R Farland Faroe. तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट अस्सी हज़ार जा रहा है, वर्किंग कैपिटल बेकार की बात है, हमारी जेब से नहीं जा रहा, मिसप्रिंट है, यहाँ किया भी नहीं टोटल। वर्किंग कैपिटल हमारे जेब से कहाँ जा रहा है यार, पर एक्स्ट्रा वर्किंग कैपिटल का पैसा जाएगा। एक्स्ट्रा मतलब समझ रहे हो ना, कितने परसेंट का इन्फ्लेशन है, अ, कितने परसेंट का इन्फ्लेशन था। वर्किंग कैपिटल के लिए कुछ अलग से इन्फ्लेशन का रेट दिया है क्या, वर्किंग कैपिटल के लिए अलग से इन्फ्लेशन का रेट दिया है क्या? इन्फ्लेशन का रेट वैसे आठ परसेंट है फारलैंड में, तो वर्किंग कैपिटल पर भी इफेक्ट पड़ेगा। मतलब सर हम छः हज़ार का आठ परसेंट निकाले क्या? छः हज़ार का आठ परसेंट तो चार सौ अस्सी लगेगा पहले साल प्लस आठ परसेंट, फिर फाइव वन टू लगेगा प्लस आठ परसेंट, फिर फाइव सिक्स जीरो लगेगा। ये कर लोगे आप, ये खूब किया हुआ है हमने। कहाँ किया था पता है ना? Business valuation, change in working, मतलब सर इसमें बिजनेस वैल्यूएशन का वर्किंग कैपिटल का भी हिस्सा डाल दिया। यस सर, इसके बाद हम वर्किंग कैपिटल का जो भी लोन लिया था वो रिपेमेंट कर देंगे। यस, ये छः हज़ार हम यहाँ रिपेमेंट कर देंगे। ओके, और सर सेल्स ऑन सब्सिडी और दो हज़ार का टर्मिनल वैल्यू, ये भी दो हज़ार, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और सर वर्किंग कैपिटल रिकवर भी तो होना चाहिए, कुछ बोला नहीं है, शायद वो ये कह रहा कि वर्किंग कैपिटल का पैसा, अच्छा ये टर्मिनल वैल्यू वर्किंग कैपिटल वाला हो सकता है, सॉरी सॉरी, शायद जल्दबाजी में पढ़ने में दिक्कत हो, एक बार पढ़ूँ क्या? आ, क्या लिखा हुआ, वर्किंग कैपिटल वाली बात पढ़ा हूँ मैं। At the end of five year the subsidy would be taken over by the government. Subsidy कोई टेकन ओवर कर रहा, मतलब उसके साथ वर्किंग कैपिटल गया। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं वर्किंग कैपिटल का रिकवरी कितने की हो रही वो लिखना चाहिए, तो शायद ये दो हज़ार में इंक्लूड होगा, मान के चल रहा हूँ। ओके, और फिर उन्होंने एक्सचेंज रेट लिया, ठीक है, फिर और क्या है, फिर सीधा आपने पंद्रह हज़ार आठ सौ ये लिख दिया। अब ये पैसा इंडिया लेकर आओगे तो मल्टीप्लाई करोगे एक्सचेंज रेट से, एक्सचेंज रेट निकालना है, पहले आप मल्टीप्लाई कर देना एक्सचेंज रेट से, जो भी आएगा। अब इंडिया में जो डिफरेंस टैक्स है वो टैक्स ले, ये इंडिया में आपको टैक्स देना पड़ेगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत नहीं। अब सर जो एफ आर आ रहा था हमारे पास, यही आ रहा था ना सर? हाँ ये आ रहा था, इसको हमने यहाँ लिखा, उसको एक्सचेंज रेट से डिवाइड किया इन सबको, तो सर ये और ये आ गया हमारा कन्वर्ट करने पे, साथ में टैक्स माइनस किया। सर वैसे हम ये कन्वर्ट करने के बाद भी टैक्स माइनस कर देते, पर उन्होंने अलग-अलग स्टेटमेंट बनाया, आपको लॉजिक समझ में आ गया। और फिर उसके बाद इन्होंने एनपीवी निकाल लिया है, बस कुछ। अच्छा ये हम भूल सकते थे, एक्सपोर्ट का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितने परसेंट से बढ़ रहा है? तीन परसेंट से बोल रहा है, आठ सौ प्लस तीन परसेंट का इन्फ्लेशन प्लस तीन परसेंट का इन्फ्लेशन, ठीक है ओके। एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। चौदह मिनट लग गया इस क्वेश्चन को समझाने में, अगर बनाने जाओगे तो समझदार हो आप, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, वो भी मैं अपनी ड्यूटी पूरी कर देता हूँ। फिर से बेकार का क्वेश्चन प्लीज़ व्हाट्सएप में मत पूछना कि सर इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा, मेरा काम है करवाने का, मैं करवा रहा हूँ।
इसमें तो कहानी उल्टी है यार, कहानी उल्टी है, ये क्वेश्चन करना है। मैं कह रहा हूं कि अभी का क्वेश्चन है, हमारी बुक में ये क्वेश्चन नहीं है, करना पड़ेगा, आईसीआई का क्वेश्चन है। लिख रहा mister Vishwas, a friend of mister Pramod who is one of the director of Ashirwad limited is a citizen of Mauritius. कोई पर्सन है मिस्टर विश्वास जो कि मॉरिशस का है, मॉरिशस, और उसके फैमिली मेंबर्स, दोस्त वगैरह सबके सब इंडिया के रहने वाले हैं, ठीक है, और इंडिया में अलग अलग जगह के रहने वाले हैं, ठीक है। तो मिस्टर प्रमोद जो इंटरेस्टेड है कि हम, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, क्यों ना बिजनेस जो है वो इंडिया में सेटअप किया जाए। यहाँ थोड़ा सा उल्टा है, आप कहाँ के रहने वाले हो, इस बार आप मॉरिशस के रहने वाले हो और बिजनेस कहाँ चलाना चाहते हो, इंडिया में चलाना चाहते हो, ठीक है, इसलिए उन्होंने इंडिया में कंपनी खोलने का सोचा। और फिर वो गए और उन्होंने कहा कितना पैसा लगेगा, तो बोले हमको लगेगा जो प्रोजेक्ट का कॉस्ट है मॉरिशस में, मॉरिशस रुपया जो भी चलता है हंड्रेड मिलियंस, हंड्रेड मिलियंस लगेगा। और इसके अलावा हर साल दो मिलियन का एम यू आर हर साल ये भी लगेगा वर्किंग कैपिटल के रूप में, सौ मिलियन ये और दो मिलियन ये, और इसको हम रुपया में कन्वर्ट करा के कहाँ लगा देंगे, इंडिया में। He wishes to evaluate whether, बताना है कि हमें इंडिया में बिजनेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। स्पॉट रेट अच्छे से देखना, दिया क्या है रुपीस पर एम यू आर, हाँ तो ठीक तो दिया रुपीस पर एम यू आर. तो अगर देखा जाए सर सौ मिलियन लगाना है, मतलब रुपीस में one eighty eight million, one eighty eight million लगेगा रुपीस की बात करूं तो। ठीक है सर, इन्फ्लेशन का रेट दिया है, इंडिया का छः प्रतिशत है, मॉरिशस का पाँच परसेंट है और चार साल तक का प्रोजेक्ट है। आ, आठ करोड़ रुपए जो लगना है वो इनिशियल इन्वेस्टमेंट में लगना है, ठीक है, और उसके अलावा भी कुछ लगता होगा। आठ करोड़ रुपए हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट में लग रहा है। लाइफ है चार साल, चार साल बाद सेल्वेज वैल्यू अस्सी लाख रुपए दिया हुआ। सेल्वेज वैल्यू साफ बात है कि प्लांट का दिया है, मुझे मेरा ये मानना है कि उसमें वर्किंग कैपिटल इंक्लूड होकर सब कुछ लेकर गवर्नमेंट ले रही थी पिछला क्वेश्चन, यहाँ प्लांट का सेल्वेज वैल्यू दिया हुआ है। Depreciation S L M method rate नहीं दिया है तो फिर तो हमको आठ लाख आठ करोड़ डिवाइडेड बाय अस्सी लाख से काम चलाना पड़ेगा। Forty percent of the investment shall be through debt, जो भी पैसा लगा रहे हो चालीस परसेंट हम डेट से पैसा उठाओगे, इसका कॉस्ट कितना है दस परसेंट, और रिमेनिंग कैसे अरेंज करोगे, बोले दोस्तों से अरेंज करेंगे। भैया वेटेड एवरेज बोलो ना यार, बोले वेटेड एवरेज अगर लेना है तो आपको बारह परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है, that's it, खत्म। बारह परसेंट बोलो, काम खत्म करो। और रेवेन्यू और कॉस्ट निकाल कर दे दिया, पर रुपीस में दिया। हम कहाँ के रहने वाले हैं सर, हम मॉरिशस के रहने वाले हैं, तो वो बाद में हम कन्वर्ट करवा लेंगे। रेवेन्यू दिया है और कॉस्ट दिया, रेवेन्यू में से कॉस्ट माइनस करूंगे तो ईबीआईटी आएगा। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, डबल टैक्स अवॉइडेंस एग्रीमेंट को, ठीक है, इसकी वजह से हमें यहाँ टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है, इंडिया में टैक्स पेड किया तो वहाँ। रेवेन्यू बस याद रखना कि इन्फ्लेशन का रेट है दस, मतलब इसमें कैपिटल बजटिंग डाल दिया जबरदस्ती, और बताना है कि आपके एक्सपर्ट ओपिनियन। सबसे पहले सर ये रुपीस में दिया है, यस, तो पहले हम कैश इनफ्लो लिख ले क्या, यस, कैसे लिखोगे मालूम है? छः करोड़, करोड़ में काम करना ना, करोड़ में ही करते हैं, छः करोड़ है पहले साल दस परसेंट, तो प्लस दस परसेंट, तो यहाँ कितना जाएगा पहले साल का सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो। अब सुनो सात करोड़ सेकेंड ईयर का है, लेकिन वो आज के हिसाब से, ये मैंने पहले भी कैपिटल बजटिंग में इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग अच्छे से देखना, सात करोड़ टुडे परचेसिंग पावर के हिसाब से है, तो अगर मुझे इन्फ्लेशन को ऐड करना होगा ना तो ऐसे होगा सात प्लस टेन परसेंट पहले साल का इन्फ्लेशन प्लस नाइन परसेंट दूसरे साल का इन्फ्लेशन, ये आ जाएगा एट पॉइंट थ्री नाइन थ्री। बस यही खास बात है। तो पहले रेवेन्यू और कॉस्ट करें क्या, तो पहले इन्होंने एक्सचेंज रेट निकाला, ठीक है, इन्फ्लेशन वहाँ का है और यहाँ का है, अलग से इन्फ्लेशन का रेट दिया है तो उसके हिसाब से एक्सचेंज रेट निकाला, निकाल लेना जरूरत पड़ेगी। मैं ये काम की चीज पढ़ूं, यस, ये आ गया, ये आ गया और ये भी आ गया, ऐसे कॉस्ट में भी किया तो फाइनल हमारा ये आ गया आंसर। तो चलो देखते हैं वन बाई वन। रेवेन्यू सही है क्या, सही ही होगा, ये विदाउट इन्फ्लेशन के इन्फ्लेशन विथ इन्फ्लेशन, ठीक। उसके अलावा कॉस्ट किया। अब डेप्रिसिएशन कैसे निकाला था, तो डेप्रिसिएशन मैंने कहा आठ करोड़, आठ करोड़ कहीं पढ़ा था ना यार, पढ़ा था, पढ़ा था सर। प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाया जा रहा, प्रोजेक्ट में लगाया जा रहा आठ करोड़ और अस्सी लाख, तो आठ minus point eight divided by चार, वन पॉइंट एट करोड़। ये क्या आ गया डेप्रिसिएशन हर साल का, हर साल का डेप्रिसिएशन ये आ गया। टैक्स का रेट थर्टी परसेंट है, प्रॉफिट ऑफ डेप्रिसिएशन, ये आ गया कैश फ्लो सर। और कैश फ्लो को हमने यहाँ लिख दिया, ये इधर चला गया, ठीक है, देख लेंगे, कैश फ्लो लिख दिया। सर ये किस में कर रहा है, अभी हम रुपीज में कर रहे हैं, फिर उसको हम मॉरिश, मॉरिशस रुपया में कन्वर्ट कर लेंगे। और सर लग कितना रहा, 18.8, 18.8 कैसे आया ये आप समझदार हो, कितना था सर, 100 एम यू आर था into one point one point ten hundred millions था शायद, बस इस पे ध्यान देना, गड़बड़ मत कर देना भाई। सर प्रोजेक्ट में पैसा तो 8 करोड़ लग रहा, नहीं नहीं प्रोजेक्ट में नहीं, टोटल मिलाकर, प्रोजेक्ट के अलावा भी, मशीन के अलावा भी तो कई जगह पैसा लगा होगा। तो सर एम यू आर hundred millions था, उसको हमने कन्वर्ट किया तो 188 मिलियंस, 188 डिवाइडेड बाय 10, क्योंकि हम करोड़ में काम कर रहे हैं, तो टोटल मिलाकर हमारा इंडिया में लग रहा है 18.8 करोड़। 8 करोड़ सिर्फ मशीन का कॉस्ट है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें में खर्चा आ सकता है।
तो सर ये आ गया टोटल हमारा का 18.8 करोड़। वर्किंग कैपिटल भी तो लग रहा है सर हर साल 2 मिलियंस, ठीक है, 2 मिलियंस, 2 मिलियंस मतलब यार कितना करोड़, 0.2 करोड़। उसको हम, अ, एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई कर देना 0.2 को। एक्सचेंज रेट निकाला था क्या, एक्सचेंज रेट, एक्सचेंज ये निकला हुआ, तो सर ये है जैसे 0.2 है ना, इंटू 1.8979 कर देंगे तो ये आ जाएगा। यस, 0.2 इंटू ये, ये एक्सचेंज रेट से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये किसमें निकला सर, ये सब के सब रुपीस में निकल रहा है, ठीक है। स्क्रैप वैल्यू रुपीस में है, ठीक है। वर्किंग कैपिटल रिकवर भी होगा, इनको इसको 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 जोड़ दोगे और ये सब मिलाकर ये आ जाएगा। मिसप्रिंट है, आप देख लेना आपकी बुक में सही है। उसके बाद सर क्या करेंगे, उसके बाद एक्सचेंज रेट होगा, net cash flow, exchange rate, तो कैश फ्लो आ गया और उसको डिस्काउंटिंग सुन लो भैया, डिस्काउंटिंग 11.20% से किया। 11.20% कैसे आया, कैसे आया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया। Weighted average cost of capital निकाला है, उसने कहा 12% से नहीं, अगर पढ़ोगे ठीक से, अब पढ़ना बेटे पढ़ना मुझे लग ही रहा था, मैं तो उसको डब्ल्यू एस सी सी पढ़ लिया था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि डब्ल्यू एस सी सी है, लेकिन भाई इस लाइन का खेल है बहुत ज़बरदस्त। जो 40% पैसा उठाओगे उसका कॉस्ट है 10%, और बचा हुआ पैसा हम फैमिली और दोस्तों से उठाओगे और वो अनुमान लगा रहे हैं कि 12% मिलेगा, मतलब 60% के लिए आपको 12%। मैं तो सीधा हवा में क्वेश्चन पढ़ लिया था, 12% के हिसाब से डिस्काउंटिंग कर देता। ओके, इसलिए उन्होंने डब्ल्यू एस सी सी निकाला होगा 100% और डब्ल्यू एस सी सी निकाला 12%। ठीक है, फाइनली डब्ल्यू एस सी सी आ गया 11.20 करोड़ और उससे उन्होंने डिस्काउंटिंग किया है और आंसर आ गया, और आंसर आ गया M U R N P V जो है ये इतना है, और सिंस नेगेटिव एन पी वी है, नेगेटिव आ गया क्या तो प्रोजेक्ट शुड बी रिजेक्टेड। इतने बड़े क्वेश्चन आते हैं कि नहीं मुझे नहीं मालूम, मेरा काम है करवाने। ठीक है, ख़त्म करें इसको।